इस वीडियो को दोस्तों अंत तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम जानेंगे ऐसी टेक्नोलॉजी के बारे में, उसके बाद मैं उसका एडवांटेजेस बताऊँगा आपको, उसके बाद एडवांटेजेस के बाद मैं बताऊँगा इसको किसने इन्वेंट किया, इन्वेंट करने के बाद बताऊँगा तरीका क्या है, इसको कैसे कैसी मशीन काम करती है, किस हिसाब से डाटा भरा जाता है इसके अंदर। लॉट टू लर्न, मतलब इसमें कितना सब कुछ आपको लर्न करने को मिलेगा दोस्तों। दस मिनट की वीडियो है दोस्तों, पूरा देखिएगा, मैं बता रहा हूँ। पसंद आए तो लाइक भी करिएगा और सब्सक्राइब तो जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपको पता लगेगा कि बहुत ही अच्छा कंटेंट मैं प्रोवाइड करता हूँ। हमारा चैनल बहुत अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करता है mister Sunlight. Continue watching this video, thank you. Hello guys, welcome to our channel mister Sunlight. और सनलाइट के इस बेहतरीन और खास एपिसोड में आप सभी का वापस से स्वागत है। दोस्तों, आपने सही पढ़ा होगा थंबनेल पे कि जो हमारे रिसर्चर्स और साइंटिस्ट हैं उन्होंने एक नया तरीका डेवलप कर लिया है जिससे कि हम हेमोग्लोबिन लेवल को अपनी बॉडी के अंदर पता कर सकते हैं। हेमोग्लोबिन लेवल यानी कि खून के अंदर ऑक्सीजन की मात्रा और ये सबका खून का कुछ तरीका, जैसे खून को मापने का तरीका, वो हम सिर्फ MOBILE से ही स्क्रीनिंग करके पता कर सकते हैं। कैसे? उसमें करना क्या होगा दोस्तों, उसमें हमें ये करना होगा कि जो इनर आईलिड है, जैसे कि अंदर की जो परत है, स्किन है ना, जो हमारी प्रोटेक्ट करती है आई को, उसको नीचे करना होगा। वहां से एक फोटो खींचेंगे, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो उसमें इन्होंने कौन कौन है ये लोग तो बता देता हूँ थोड़ा सा, फिर बताऊंगा आपको कि ये टेक्नोलॉजी किस पर बेस्ड है और इसके एडवांटेजेस क्या हैं ये भी बताऊंगा। तो अंत तक बने रहिए वीडियो में, और ऐसी वीडियोस हमारे चैनल में बहुत सारी हैं। अगर नए आए चैनल पे तो सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करिए अगर आपको कंटेंट पसंद आया होगा। लाइक तो करिएगा ही, लाइक तो करते ही है ना आप, लाइक जरूर करिएगा। तो इसका क्रेडिट जो है ये यंग किम, नाम सही पढ़ा है आपने, यंग किम पर्ड्यू यूनिवर्सिटी के रिसर्चर हैं, उन्होंने स्मार्टफोन से ही तरीका ईजाद किया हुआ है, समझ रहे हैं ना आप। और ये इतना बढ़िया तरीका है, इसका एडवांटेजेस अगर मैं बताऊं, जैसे कभी-कभी बहुत हार्श कंडीशंस होती हैं, क्लाइमेट कंडीशन, जहाँ पे हॉस्पिटल्स और लेबोरेटरीज नहीं होती उस टाइम, उसी इमीडिएट टाइम पर, है ना। तो हमें पता नहीं लग पाता कि यार ब्लड में ऑक्सीजन लेवल कितना है, क्या क्या हम मेडिसिन दे सकते हैं, उस हिसाब से इंपॉर्टेंट है। लोअर और मिडिल, दूसरा इंपॉर्टेंस क्या बन जाता है, दूसरी जो जरूरत है इसकी क्या है कि जो लोअर और मिडिल इनकम कंट्रीज है, जैसे जो गरीब है या फिर जो थोड़ा बहुत गरीब है तो मिडिल में आती है, जैसे इंडिया की बात भी कर लें अगर थोड़ा सा हम, तो वहाँ भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जहाँ पे मतलब लेबोरेटरीज काफ़ी बार क्या होता है कि बहुत ज़्यादा, एक तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी होते हैं गरीब आदमी के लिए, तो उस हिसाब से भी इसकी कॉस्ट सेविंग होगी। हमारी जितनी किट्स लगेंगी, आप आज कोरोना वायरस के टाइम पे दोस्तों कितनी किट्स की बात आप सुनते रहते होंगे न्यूज़ में, आज कितनी किट्स की जरूरत पड़ती है ना टेस्ट करने के लिए। अगर ऐसा तरीका, अगर हम ब्लड के टेस्ट, अभी तो ब्लड के टेस्ट की बात कर रहा हूँ, अगर ऐसा कोई तरीका कि ब्लड का टेस्ट सिंपल हो जाए तो इससे और बेहतर बात क्या हो जाएगी दोस्तों, है ना, कि आपको कितनी किट मंगानी नहीं पड़ेगी, बनानी नहीं पड़ेगी, कॉस्ट सेविंग नहीं हो जाएगी। सोचिए आप, हार्श क्लाइमेट, सियाचिन ग्लेशियर मान लीजिए, मैं आपको एग्जामिन करा रहा हूँ, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, बिल्कुल एक सिनेरियो क्रिएट कर रहा हूँ। और काफ़ी बार क्या होता है कि जैसे अब और भी लेवल, जैसे आमतौर पे जो चीज़ हम जैसे एक सुई घुसाते थे और उसके बाद टेस्ट वेस्ट करके पता करते थे, वो भी सब पता कर रहे हैं ना। और वैसे भी इन्होंने कहा है कि इन्होंने 158 वॉलंटियर्स लिए थे, तो उनमें से कहीं ना कहीं फाइव टू टेन परसेंट का जो एरर आ रहा था सिर्फ इतना। तो चलो देख दोस्तों, अभी कभी कभार ऐसी कंडीशन हो जाती है, इमरजेंसी कंडीशन हो जाती है दोस्तों, उस टाइम पे तो जरूरत पड़ जाती है ना दोस्तों, समझ रहे हैं ना आप मेरी बात को। उस टाइम पे five to ten percent error ज़्यादा महत्व नहीं रखता, मतलब अगर आपको नाइन्टी परसेंट भी सही चीज़ पता चल रही है तो it is very much beneficial, ये आपके लिए तो फायदेमंद है ना दोस्तों।
आगे बढ़ता हूँ, क्या बोल रखा है यहाँ पे उन्होंने, जो किम यंग किम है जिनकी बात कर रहा हूँ, जिनके सहयोग से और जिन, जिनके साथ बहुत लोगों ने सहयोग भी दिया, अभी बात कर देते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है दोस्तों, यहाँ इन्होंने लिखा हुआ है दोस्तों कोविड नाइनटीन पेंडेमिक। क्या लिखा है, COVID nineteen, COVID nineteen pandemic has greatly increase awareness in the need for expanded mobile health and telemedicine services. कि जो जैसे आ, आपके मुंह, हम ऐसे बात करें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, जैसे मेरा आपको शक्ल दिख रही होगी, जैसे मैं बात करें जैसे डॉक्टर से बात हो सकती, ये बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर दिया गया कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की, जहाँ हम बात नहीं कर सकते तो एक दूसरे से मिल नहीं सकते। और दूसरी बात, आजकल सबके पास मोबाइल है, तो मोबाइल टेक्नोलॉजी का यूज़ क्यों ना किया जाए, सिर्फ पबजी खेलने के लिए या फिर हम कहें गेम्स खेलने के लिए, it is a good use. लेकिन एक अच्छा यूज़ हम इससे और भी तो कर सकते हैं ना दोस्तों, तो यही यूज़ है इसका। आगे वो थोड़ा आ, उनके साथ साथ जो और मेंबर्स थे कौन कौन थे दोस्तों, वो थे, इनके यहाँ पे लिखा है Kim and colleagues from University of India Indianapolis, Vanderbilt University, दो यूनिवर्सिटी के नाम यहाँ हो गए। और उसके बाद क्या लिखा है, Moi University School of Medicine, ये मेडिसिन की जो यूनिवर्सिटी है केन्या के अंदर, report the new approach in optics. आपको बताऊँ दोस्तों खास बात क्या है, देखिए जब भी आपको ऑप्टिक्स के जरिए कुछ ऐसी चीज़ करनी पड़ती है तो हार्डवेयर की जरूरत होती है। देखिए हम तो जो मोबाइल में ऐप चलाते हैं वो क्या होता है, सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर होता है। लेकिन हार्डवेयर की अगर मैं बात करूं तो बहुत महंगा होता है ऑप्टिकल हार्डवेयर, यानी कि जैसे टेलीस्कोप मान लीजिए कितना महंगा है, है ना। आप जैसे जिससे आप अपनी आंख चेक कराते हैं, कभी अगर आप ओपीडी में गए होंगे, ऑप्थेल्मोलॉजी ओपीडी में गए होंगे, तो आपको पता चलता होगा यार, कभी पूछेंगे ना उनसे वो मशीन जिससे सिर्फ पता चलता है कि कितना नंबर का है आपका चश्मा, कितने नंबर का बनेगा, वो भी एक डेढ़ दो तीन लाख की मशीन होती है अच्छी क्वालिटी की। तो ये ऑप्टिकल जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं बहुत महंगे होते हैं दोस्तों। और आज के ज़माने में इसने टेक्नोलॉजी का यूज़ किया है, इसने क्या टेक्नोलॉजी यूज़ किया कि स्पेक्ट्रल मेथड्स को यूज़ किया गया, जैसे बताया गया। देखिए researchers use software to transform the built in camera of the smartphone into a hyper spectral imager. जो हमारे मोबाइल का कैमरा है उस कैमरे को यूज़ करके वो हाइपर स्पेक्ट्रल इमेजर में कन्वर्ट कर देंगे। जो फोटो लेगा ना वो मैं बता दूं, जैसे हमारी जो फोटो ली जाती है वो एक लो रेजोल्यूशन फोटो होती है, जैसे बहुत अच्छे कैमराज हैं उनकी फोटोज होती है हाई रेजोल्यूशन होती हैं, जूम करेंगे तो आपको इतने कट्स नहीं दिखेंगे, पिक्सल साइज अच्छा होता है, सब कुछ बहुत बढ़िया होता है। तो वो फोटो आप एक आम कैमरे से नहीं ले सकते, आप कितना भी अच्छा, तो इस हिसाब से उसको कन्वर्ट करेगा या हाई रेजोल्यूशन स्पेक्ट्रल इमेजेस में। स्पेक्ट्रल इमेजेस क्या होते हैं, लाइंस होती हैं, आपको दिख रहा होगा अपनी टीवी स्क्रीन पर, ऐसे लाइंस पर कन्वर्ट कर देगा और उससे फिर हम यूजफुल इंफॉर्मेशन ग्रैप्स आउट कर पाएंगे कि क्या क्या हमें चाहिए। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर जो इन्होंने किया हुआ, जैसे यहाँ पे बता रखा है कि देखिए spectroscopic analysis is commonly used to measure blood haemoglobin content because it has a distinct light absorption spectrum और fingerprint in the visible wavelength region. क्योंकि देखिए एक अच्छा हम आराम से इसका पता लगा पाते हैं। देखिए बहुत सारी लाइट्स हैं हमारे, जैसे हम जिससे बात कर रहे हैं रेडियो वेव्स हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के अंदर आती हैं सारी रेडियो में, रेडियो वेव्स, उसके बाद माइक्रोवेव्स, इन सब चीज़ों को हम देख नहीं पाते। हम सिर्फ विजिबल लाइट को, जैसे सन की लाइट को, ये सब वाइट लाइट, इन सब विजिबल लाइट होता है, एक स्पेक्ट्रम होता है, उसी को देख पाते हैं। तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम आराम से देख पाते हैं, उसी चीज़ का इस्तेमाल करके साइंटिस्ट ने किया। आपको थोड़ा बहुत अच्छा नहीं लग रहा होगा, अभी समझ में नहीं आएगा जिन्हें, जिन्होंने थोड़ा साइंस जिनको नहीं पढ़ी होगी या फिर आ, तो उनको अभी समझ नहीं आ रहा होगा, लेकिन मैं सिंपल सी बात बताता हूँ, ज़्यादा कुछ नहीं करता, स्मार्टफोन आपको आगे रखना होगा, आईलिड खोलनी पड़ेगी और आराम से जो है आप उस ऐप का इस्तेमाल करके अपना हेमोग्लोबिन कंटेंट पता कर सकते हैं, कितना खून है, किस तरह का खून है, डब्ल्यू बी सीज कितने हैं, आर बी सीज कितने हैं, बहुत सारी अलग अलग चीज़ें जो आपको पता चल जाएंगी। आगे बढ़ता हूँ, यहाँ पे लिखा हुआ है इन्होंने, देखिए, low resolution system such as smartphone cameras into high resolution digital spectral signals. Spectral signals में बदल देगा उनको, आपको बता भी दिया मैंने, तो ज़्यादा कुछ तो है नहीं दोस्तों। अब इतना ही मैंने जो आपको बता रखा है। अब ये सब कुछ होता कैसे होगा, एक और बात बताता हूँ। जैसे ये तो बता रखा है ना टेक्नोलॉजी किस पर बेस्ड है, ये सारी जितनी टेक्नोलॉजी आज, आजकल आप देखते हैं ये ऑटोमेटिकल या फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बेस्ड है। जैसे हमारा दिमाग सोच पाता है, वैसे ही हमने रोबोट्स और मशीन्स ऐसी ऐप्स ऐसी बना रखी हैं, मशीन्स ऐप्स ऐसी बना रखी हैं जिससे वो रोबोट की रोबोट अपने हिसाब से सोचने लग जाए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। जैसे हम क्वेश्चन करते हैं ना, कोई डाउट आता है क्वेश्चन, तो रोबोट भी क्वेश्चन करेगा, उसका आंसर हमें देना पड़ेगा। उसका आंसर हम कैसे देंगे, हम बहुत सारे लोगों का जो डाटा है ना, जैसे हेमोग्लोबिन का डाटा दे देंगे, जैसे हमने जो सुई से निकाला, जैसे हमने इंजेक्शन देके उनका डाटा निकालेंगे कैसा खून है सबके, उसको उस, उसके अंदर फीड करेंगे उसके डाटा के अंदर, और फिर तो पता लगाएगा अच्छा अच्छा ऐसा खून से ऐसा डाटा मिलता है, ऐसा खून से ऐसा डाटा मिलता है, सब डाटा को मिक्स करेगा और जब आपकी बारी आएगी, जब आप टेस्ट कराओगे तो वो देखेगा अच्छा इसका कुछ ना कुछ ऐसा सिमिलर है, इसके साथ इसका मैच कर रहा है। तो बहुत सारा डाटा, आपने सुना होगा data scientist are very useful in this era. आजकल कंप्यूटर इंजीनियर्स के साथ डाटा साइंटिस्ट का भी बहुत ज़्यादा करियर ऑप्शन आ गया है। तो वही है कि वो डाटा ऐसे मैनेज करते हैं कि बहुत सारा डाटा, जैसे आपने वो ऐप देखा होगा जिसमें आपको पता चलता था कि आप सत्तर साल बाद कैसे दिखेंगे, तो कैसे पता चलता है दोस्तों, वो ऐसे पता चलता है कि मान लीजिए आपके वो देख लेता है, बहुत लोगों का उसने देखा होता है कि बचपन में कैसे दिखते हैं और बूढ़े में कैसे दिखते हैं, जिसके पास उसकी फोटो होगी, ऐसी वो सौ सैंपल लेगा, उसका आपकी बॉडी को जज करेगा, आपके नेजल्स को सब कुछ जज करेगा और पता लगा लेगा कि अच्छा आपका भी कुछ ऐसा दिखने वाला है। तो वही उनकी टेक्नोलॉजी है। कुछ एरर है, पाँच दस परसेंट का एरर है, लेकिन कभी कभार जो मैंने आपको बताया ना इसका एडवांटेजेस के ऊपर ये एक बहुत बढ़िया जो चीज़ बन जाती है दोस्तों, समझ रहे हैं ना आप। मतलब एडवांटेजेस मैं आपको बताऊँ, जैसे सियाचिन ग्लेशियर के ऐसे हार्श क्लाइमेट के अंदर अगर हम इसकी बात करें दोस्तों, वही चीज़ मैटर कर जाती है दोस्तों। एक ऐसे क्लाइमेट के अंदर जहाँ पर एक ऐसे क्लाइमेट के अंदर जहाँ पर दोस्तों आपको आ, ऐसी फैसिलिटीज़ नहीं होती, मेडिकल फैसिलिटीज़ नहीं होती, सब कुछ मैंने बता दिया है वैसे ही। इसके एडवांटेजेस आप खुद ही इमेजिन करिए ना दोस्तों। आ, एक बच्चा, अगर आप छोटा बच्चा जैसे सुई लगाने से बिल्कुल कतराता है, नहीं नहीं बिल्कुल नहीं लगाना, रोता है बिल्कुल, उसको बोलना तो आता नहीं, रोता है, तो उसके लिए भी बहुत बेनिफिशियल हो सकता है दोस्तों। काफ़ी ऐसे बेनिफिट्स हैं इसके, काफ़ी फ़ायदे हैं। तो this is all the end of the analysis. और हम thank you करना चाहते हैं, यहीं से घर से बैठ के कर सकते हैं ऐसे रिसर्चर्स को जो कि लगे पड़े हैं दोस्तों ऐसी चीज़ों बनाने के लिए, जो कि ह्यूमैनिटी के लिए एक इंसानियत के नाते मतलब सब लोगों को एक साथ ला रही है। हर किसी एक एंड ऑफ द पर्सन, एक जो लाइन के अंदर एंड ऑफ द पर्सन के लिए लगी हुई है। मतलब गा, गांधी जी ने कहा था ना, हमारे महात्मा गांधी जी ने हमें कहा था, फादर ऑफ नेशन ने कहा था कि अगर आप कुछ पहुंचाना चाहते हैं, कुछ रिसोर्सेज पहुंचाना चाहते हैं, तो उसके लिए वो रिसोर्स एक आखिरी जो आखिरी में बंदा खड़ा है ना, उसको ही पहुंचने चाहिए दोस्तों, है ना। एक लाइन में आखिरी में बंदा खड़ा है। तो this is all the end of the analysis. आप हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए दोस्तों, सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर नहीं किया है, और फैला दीजिएगा दोस्तों, व्हाट्सएप, फेसबुक, जहाँ जहाँ आपको फैलाना है फैला दीजिएगा इस वीडियो को। ऐसी वीडियोस मैं बहुत कम देखता हूँ यूट्यूब में भी, और ऐसी चीज़ों को आना चाहिए, ऐसी चीज़ों को मतलब मेरे हिसाब से इंकरेजमेंट मिलता चाहिए कि हाँ आप आइए, आगे आइए। तो thank you आपने मेरे इतनी पेशेंस लिसनिंग के लिए आपने मुझे सुना। Thank you and have a nice day ahead.